जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे MP Ded 5th Round के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि MP DEd का 5th round आ चुका है, मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताया भी था। लेकिन आज के इस वीडियो के माध्यम से हम पूरी प्रोसेस को समझेंगे कि 5th round में Admission कैसे होगा, सारी जानकारी को समझाऊंगा। मैं आपको पूरी प्रोसेस बताऊंगा 5th round में Admission लेने की। जो नए स्टूडेंट है उनकी क्या प्रोसेस रहेगी, जो पुराने स्टूडेंट है उनकी क्या प्रोसेस रहेगी, सारी प्रोसेस को अच्छे से समझेंगे हम। सबसे पहले इसका एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन अनाउंस किया गया है। यहाँ पर लिखा गया है शासकीय एवं अशासकीय डीएलएड में Admission लेने के लिए यहाँ पर एक अंतिम राउंड घोषित किया गया है, जो कि 29 अगस्त से स्टार्ट कर दिया गया है। ठीक है, ये अंतिम राउंड रहेगा। चतुर्थ राउंड के अनुसार ही इसकी प्रोसेस रहेगी। जैसे 4th round में Admission प्रोसेस रही थी, ठीक उसी प्रकार से 5th round में भी Admission प्रोसेस रहने की रहने वाली है। ये अंतिम राउंड है और एवं सीमित अवधि का रहेगा। ठीक है, इस राउंड के बाद कोई भी नया राउंड नहीं आएगा। यहाँ पर लिखा भी गया है कि इस राउंड के उपरांत डीएलएड की प्रवेश प्रक्रिया 2024-25 समाप्त हो जाएगी, यानी कि इसके बाद जितनी सीटें खाली रह जाएंगी वो सीटें खाली ही रहेंगी। आपके कॉलेज में कितनी सीटें खाली है वो कैसे चेक करना है, उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। ठीक है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। यहाँ पर आपको बहुत सारे टैब दिखाई देंगे सबसे ऊपर। ठीक है, और इन टैब में सबसे लास्ट में दिखाई देता है संस्था एवं रिक्त सूची। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास में पूरे कॉलेज की लिस्ट आ जाएगी और यहाँ पर दोस्तों दिखाई देगा आपके कॉलेज की टोटल सीट एवं टोटल वैकेंट सीट। मान के चलिए हमें इस कॉलेज में देखना है तो इस कॉलेज में टोटल 50 सीट थी जिसमें 6 सीट खाली है। अगर हम फर्स्ट वाले कॉलेज में देखें तो इसमें 50 सीट थी जिसमें अब एक भी सीट खाली नहीं है। तो इस तरह से हमें खाली सीटें देखनी होती हैं। अब इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कैसे करेंगे, तो इसी टैब में सबसे फर्स्ट नंबर पे एक आवश्यक सूचना दिखाई देता है और यहाँ पर दिखाई देता है डीएलएड 2024-25 counselling 5th round counselling instructions. ठीक है, अब दोस्तों हमें यहाँ पर रजिस्ट्रेशन वगैरह देखना है तो हमें क्या करना है, काउंसलिंग गतिविधियों पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर काउंसलिंग गतिविधियों पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की लिंक एक्टिवेट कर दी गई है, जो कि 29 अगस्त से 1 सितंबर तक एक्टिवेट रहेगी। चॉइस फिलिंग की भी एक्टिवेट कर दी गई है, 29 अगस्त से 1 सितंबर तक रहेगी। अब यहाँ पर दोस्तों चॉइस फिलिंग की दो लिंक आपको दिखाई देंगी, एक तो दिखाई देगी ओनली माइनॉरिटी कॉलेज और एक दिखाई देगी नॉन माइनॉरिटी कॉलेज। तो जो माइनॉरिटी कॉलेज में Admission लेना चाहते हैं, माइनॉरिटी कॉलेज ऐसे होते हैं जिनकी संख्या बहुत कम है और अगर आप माइनॉरिटी के अंतर्गत आते हैं तभी आप माइनॉरिटी कॉलेज में Admission ले पाएंगे, अन्यथा फिर आपको नॉर्मल कॉलेज में ही Admission लेना पड़ेगा। और माइनॉरिटी कॉलेज की संख्या भी काफ़ी कम है, इसकी लिस्ट वेबसाइट पर दी गई है, मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप माइनॉरिटी कॉलेज की लिस्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं माइनॉरिटी कॉलेज की यहाँ पर लिस्ट प्रोवाइड करवा दी गई है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट, अगर आप माइनॉरिटी समुदाय के अंतर्गत आते हैं तभी आप इसके अंतर्गत जो कि चॉइस फिलिंग करना, अन्यथा फिर आप नॉर्मल वाली लिंक से करना, सेकंड वाली लिंक से। ठीक है, इसमें आप जो मध्य प्रदेश 700-800 कॉलेज हैं उन सभी कॉलेज में Admission ले पाएंगे। लेकिन अगर माइनॉरिटी के अंतर्गत करेंगे तो भाई 30-40 इंस्टीट्यूट ही आपको दिखाई देने वाली हैं। ठीक है, यहाँ पर चॉइस फिलिंग करनी होगी, इसके बाद में सारी प्रोसेस दिखाई दे रही है आप। यहाँ पर पे अनपेड का ऑप्शन है, रीसेट या पासवर्ड का है। अगर आपको अपना रजिस्ट्रेशन एडिट करना है तो एडिट भी कर पाएंगे, और डुप्ली-, डुप्लीकेट रिसिप्ट निकालनी तो इस लिंक से डुप्लीकेट रिसिप्ट भी निकाल पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर बात करेंगे कि यहाँ पर एडमिशन की प्रोसेस क्या रहेगी। तो एडमिशन की जो प्रोसेस होती है, सबसे पहले हमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, दूसरे नंबर पर हमें केवल और केवल चॉइस फिलिंग करनी होती है। इसके बाद में क्या होता है, नंबर तीन पे फिर हमारी मेरिट लिस्ट आती है। अब मेरिट लिस्ट कब आएगी, तो मेरिट लिस्ट की यहाँ पर टाइमिंग नहीं बताई गई है। जल्दी मेरिट लिस्ट की टाइमिंग आ जाएगी, तो जैसी आ जाएगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा, ठीक है। तो हमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग करना है। कब तक करना है, एक सितंबर तक, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें न्यू स्टूडेंट की, न्यू स्टूडेंट की और एक बात करेंगे हम ओल्ड स्टूडेंट की। तो न्यू स्टूडेंट को क्या करना है, यहाँ पर न्यू स्टूडेंट जो अभी अभी इस राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और इससे पहले जो चार राउंड हुए हैं उसमें आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन भी करना है, यहाँ पर चॉइस फिलिंग भी करना है। लेकिन ओल्ड स्टूडेंट ऐसे जो पिछले राउंड में पार्टिसिपेट कर चुके हैं लेकिन उनका एडमिशन नहीं हो पाया है, तो उनका रजिस्ट्रेशन तो पहले हो चुका है, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर केवल और केवल चॉइस फिलिंग करना है और कोई भी काम आपको करने की आवश्यकता नहीं है। तो सारी जानकारी मैंने समझा दी है। इसके बाद में एक काम करने के बाद हमें मेरिट लिस्ट का इंतजार करना है और मेरिट लिस्ट हमारी समथिंग समथिंग अगर हम बात करें तो कब तक आएगी, तो हमारी जो मेरिट लिस्ट आ जाएगी लगभग सात से दस सितंबर के बीच में, ठीक है। हमारी कब तक आ जाएगी, सात से दस सितंबर के बीच में हमारी मेरिट लिस्ट आ जाएगी। लेकिन अभी फाइनल वेबसाइट पर अपडेट नहीं आया है, लेकिन अंदाजा सात से दस सितंबर तक आने का है, ठीक है। और कोई भी डाउट हो कमेंट करना। मिलता है अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।